ग्यो से ग्यानी वाले शिक्षक ने करदी ऐसी करतूत कि आप सोचने पर हो जाएंगे मजबूर। मुझफर नगर में 17 चात्राओं के साथ छेड खानी का मामला सामने आया है। जिसे अंजाम देने वाला और कोई नहीं बलकि उनके ही स्कूल का एक टीचर निकला। तो आईए जानते हैं पीडित चात्राओं ने इस मामले में क्या कहा। प्रक्टिकल दिये जिए वहां फिर खिचडिक बनाई ती जिसांज कुसमें नसे दवा दीए गी ती ती लड़की अच्छाडिक इन लोगों बनाई ती ती फिर ने बनाई ती वह आपकी बनाई होई थिचडिक क्या हुआ वह गेर दी चट्पा नो कच्छे चावल है। प्रक्टिकल किस चीज करता है। हिंदी का जी। अच्छा क्या प्रक्टिकल खार सच्विक में। हाँ जी कोफी बढ़ाई ती प्रेक्टिकल यह तो पतानी जी हम प्रेक्टिकल दिवायते जी मारे। यह मामला तब सामने आया। जब 17-16 में से कुछ ने अपने घरवालों को इसकी शिकायत की। जिसके बाद घरवालों ने पुलिस को इस बात की जानकारी दी। पता लगा कोई प्रेक्टिकल नहीं चल दा उसके बाद भी मास्टर की मिली भगती तोफीर वाले की और तुगलपूर कमेडे वाले की जो इसकूल वाला था। तो उसके हमने पुलिस को रिपोर्ट दी और पुलिस उसे ठाकर ले गी ती और फिर पैसे ले गया क्या हुआ वो फिर मास्टर जी रात को छोड़ दी। अगले दिन भी प्रैक्टिकल था लेकिन कोई प्रैक्टिकल नहीं था। वही मुझफर नगर के पुलिस ने कहा। तुगालपुर कमेडा गाउ में 17 लड़कियों को नशीले सेवन कराने के बाद छेड़ खानी की गई। पुलिस ने आरोपी मास्टर को गिरफतार कर लिया है। वहीं पुलिस के एक अधिकारी पर लापरवाही का आरोप भी लगा है। जिसके बाद इस मामले की जांच के आदेश दे दिये गए। Bureau Report, Crime Talk.